Hello guys, welcome back again to my YouTube channel, जहां मैं आप लोगों की हेल्प करती हूँ कि कैसे गवर्नमेंट जॉब के एग्जाम को क्रैक करना है। साथ ही आपको बताती हूँ लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब अपडेट्स। तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ, जो एग्ज़ाम 26 नवंबर से स्टार्ट होने वाले थे डी ट्रिपल एस बी के, उसके एडमिट कार्ड आ चुके हैं और मैंने प्रीवियस वीडियो कल शाम को बना दी है, ठीक है। आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में और कहाँ से आपको अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो गाइज़, जैसे कि मैंने प्रॉमिस किया था, आज की हमारी सेकंड क्लास है, ठीक है, vocabulary की। और ये रहे हमारे पांच वर्ड। हम डेली अल्फ़ाबेट वाइज वर्ड्स पढ़ने वाले थे, ए बी सी डी से जेड तक। तो कल जो हमने लास्ट सी पे छोड़ा था, अब सी के रेस्ट बचे हुए वर्ड्स हैं, तो ये मैं आपको बता रही हूँ कौन कौन से वर्ड्स हैं और ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला। कार्डी स्लैश ओ यानी ये हार्ट से रिलेटेड है। कार्डियक बोलते हैं related to heart, cardiogenic resulting from heart disease, ठीक है। और कार्डियोलॉजिस्ट कौन होता है? हार्ट का डॉक्टर होता है। तो अगर एग्जाम में कुछ भी ऐसे वर्ड्स आते हैं तो आपको करना बहुत आसान रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं कैटा। कैटा का मतलब होता है डाउन, अगेंस्ट, कंप्लीटली और इंटेंसिव। ये इस पूरे इस वर्ड का पूरा ये चार मीनिंग्स हैं। कैटाक्लाइज्म, ये फ्लड और डिजास्टर, ठीक है, फ्लड और डिजास्टर की बात हो रही है। कैटलॉग, कंप्लीट लिस्टिंग। कैटलॉग आपको पता ही होगा, अगर कभी आप किसी शोरूम पे गए हो तो आप कैटलॉग मांगते हो कि क्या मतलब उसके प्रोडक्ट लिस्टिंग होती है, तो उसको कैटलॉग कहते हैं। और catastrophe, turning to the worst यानी कि तबाही, और कैटापुल्ट मशीन गुलेल। आपने बाहुबली मूवी देखी होगी, उसमें जो एक गुलेल सी बनाते हैं ना वो लास्ट सीन में, तो ये उसी मशीन की बात हो रही है, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे हम, नेक्स्ट वर्ड है हमारा सीड, सीड सेस, इसका मतलब होता है गो यील्ड, ठीक है। Exceed, to go beyond limits, वो पर्सन जो अपने लिमिट्स के बियॉन्ड हो, ठीक है, या वो चीज़ जो लिमिट्स के बियॉन्ड हो। Recede, to go back. Accessible, इसका मतलब होता है इजीली एंटर्ड, अप्रोच्ड, ऑब्टेन्ड और जो बहुत सुलभ हो, शुद्ध हिंदी में अगर बोलें तो सुलभ, ठीक है, इजी एडेप्टेबल हो जो। नेक्स्ट वर्ड पे चलेंगे, सरकम और सर्कल, इसका मतलब होता है अराउंड अबव, ठीक है। दो अलग अलग वर्ड्स हैं, एक वर्ड्स नहीं है, कंफ्यूज मत होना। तो सरकम नेविगेट का मतलब होता है टू सेल और अराउंड, यानी कि परिक्रमा लगाना। मंदिरों में जाते हैं वहाँ लोग परिक्रमा लगाते हैं, उसका मतलब ये होता है, ठीक है। सरकमस्क्राइब, नेक्स्ट वर्ड हमारा सरकमस्क्राइब है, टू ड्रॉ अराउंड, इसका मतलब भी लगभग यही है कि ड्रॉ अराउंड करना, यानी कि परिक्रमा टाइप पे आप समझ लो, कुछ ड्रॉ अराउंड है। सरकमस्पेक्ट, लुकिंग अराउंड, आसपास देखना, ठीक है। फोर्थ वर्ड है सरकमलोक्यूशन, यानी कि कपटपूर्ण बातें करना, यानी कि गोलमोल, गोलमोल बातें करना।
घुमा फिरा के इसको आप ले सकते हो उस रिस्पेक्ट में भी। नेक्स्ट वर्ड है कोल। कोल मतलब टुगेदर और jointly. Collaborate, work together. Collaboration बोलते हैं ना कि हमारा मेरे साथ कोलैबोरेट करो या हमने कोलैबोरेशन में ये प्रोजेक्ट कंप्लीट किया, तो कोलैबोरेट का मतलब होता है वर्क टुगेदर। कोलाइजन, कोलाइजन एक बड़ा धमाके के हिसाब से बोल सकते हैं। स्मैशिंग टुगेदर, जो स्मैश हो जाए, जिस धमाके से आवाज़ हो, उसे बोलते हैं कोलाइजन। कोलोक्वेल, इसका मतलब होता है word formed by everyday interaction, रोज मिलने के इंट्रैक्शन से जो वर्ड फॉर्म्ड होते हैं, जैसे बोलचाल का, जो बहुत ज़्यादा बोलता हो। कोलराइजेशन, ये एक ऐसी टेक्निक होती है जिसमें, जिसके थ्रू कलर्स ऐड किए जाते हैं ब्लैक एंड वाइट फिल्म्स में, ठीक है। और कलीगशिप, यानी कि ऑफिस सहयोगी, जो ऑफिस में काम करते हैं ना टीममेट्स, उनके लिए ये वर्ड यूज़ हो सकता है। तो गाइज ये आज के पांच वर्ड हैं। आई होप आपने लास्ट क्लास के पांच वर्ड पढ़ लिए होंगे, उसको समझ लिया होगा, उसको अपनी प्रैक्टिस कर ली होगी। ऐसी ही उसके आगे के ये rest of the words है। This is a class 2 of vocabulary. So keep updating yourself and one more thing, keep practicing your dsssb exams and all the best to all of you guys. So this is Tanvi Dhyani and I am going to signing off right now. कल हम क्लास में मिलेंगे, क्लास थर्ड में, ठीक है। Thank you so much.